Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर। सो बच्चों, आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम Flamingo बुक class 12th की जो बुक है उसका फिफ्थ Chapter indigo का explanation part 2। अगर आपने हम ना हमारा पार्ट 1 नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और पार्ट 1 देख के आइए, क्योंकि आज हम इसी Chapter का एक्सप्लेनेशन कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे पार्ट 2 के वीडियो में। जब आपने पार्ट 1 का वीडियो अगर नहीं देखा है तो देख लीजिए, और जिन लोगों ने देखा है तो मैं एक छोटा सा एक रिकैप करा देती हूँ। पार्ट 1 में हमने ये कवर किया था कि जो गांधी जी हैं उनके पास राजकुमार शुक्ला नाम के एक शेयर क्रॉपर आए थे चंपारण डिस्ट्रिक्ट से अपनी प्रॉब्लम लेके, कि वहाँ पर उन लोगों को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। और प्रॉब्लम क्या है कि वहाँ पे जो ब्रिटिशर्स हैं वो लैंड जो है वो उसके लैंडलॉर्ड्स हैं, यानी कि उसके ओनर्स हैं, और उसको उन्होंने अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जिस पर ये पुअर शेयर क्रॉपर्स काम करते हैं और क्रॉप्स ग्रो करते हैं। एज ए किराएदार इन शेयर क्रॉपर्स को, लैंडलॉर्ड्स को क्या देना है, कुछ 15% का indigo देना है क्रॉप। अब बाद में जो लैंडलॉर्ड्स हैं, जो ब्रिटिशर्स हैं, उन्हें ये पता चलता है कि हमें इस नेचुरल फाइबर की ज़रूरत नहीं है, इस नेचुरल indigo की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अब जर्मनी जो है आर्टिफिशियल indigo बना रहे हैं तो हम डायरेक्टली उससे मंगवा लेते हैं। तो उन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर दिया कि उन्होंने कह दिया हम नहीं चाहते कि अब आके आप हमारे इस लैंड पर काम करो और हमारे लैंड का ये जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ख़त्म करो, लेकिन इसके बदले आपको ये कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा, यानी हमें पेमेंट देनी पड़ेगी। शेयर क्रॉपर्स बहुत गुस्सा होगा ये सोच के कि हम क्यों पेमेंट दें, हम तो किराएदार हैं, जब तक आपकी लैंड पे काम कर रहे थे तब तक क्या दे रहे थे हम, किराया यानी रेंट दे रहे थे, अब जब जा रहे हैं तो हम कॉम्पनसेशन किस बात का दें। तो इसी प्रॉब्लम को लेकर राजकुमार शुक्ला जो कि खुद एक शेयर क्रॉपर थे, गांधी जी के पास आए। जब गांधी जी कुछ दिनों के बाद अपना सब काम निपटाकर चंपारण आए तो उन्होंने पूरी इन्फॉर्मेशन निकाली और डिटेल में सब चीज़ें उनको पता चली। फाइनली वो कोर्ट गए अपने इस केस को लेके हज़ारों की तादाद में शेयर क्रॉपर्स के साथ। अब जो कोर्ट है वो इतने सारे हज़ारों पेजेंट्स को, इतने सारे फार्मर्स को देख के क्या हो गई, बहुत कंफ्यूज हो गई और बहुत डर गई। तो उन्होंने बोला कि हम जो कोर्ट का ये जो केस चल रहा है इसको कुछ दिन पोस्टपोन कर देते हैं। गांधी जी ने उनसे कहा नहीं, आप ये पोस्टपोन नहीं कर सकते। आगे उन्होंने क्या बोला, ही disregarded the order to leave. तो गांधी जी ने मना कर दिया कि मैं कोर्ट का ये जो ट्रायल है, जो केस है, इसको हम पोस्टपोन क्यों करें। उन्होंने रीजन पूछा, not for want of respect for lawful authority but in but in obedience to to higher law of our being, the voice of conscience, he asked the penalty due. तो गांधी जी ने बोला कि मैं आपका कानून नहीं तोड़ रहा हूँ, मैं आपका लॉ नहीं ब्रेक कर रहा हूँ, लेकिन जो मेरा कॉन्शियस है, जो मेरी अंतरात्मा है, जो मेरी सोल है, जो मुझे sense of right and wrong बताती है कि क्या सही है क्या गलत है, वो मुझसे ये कह रही है कि मुझे इस वक्त यहाँ से नहीं छोड़ के जाना चाहिए, क्योंकि मैं किन के हित में लड़ने आया हूँ, किन का रिप्रेजेंटेटिव हूँ मैं, इन पुअर शेयर क्रॉपर्स का, तो मैं यहाँ से छोड़कर नहीं जाऊँगा। मुझे कोई लोगों की रिस्पेक्ट और गवर्नमेंट के सामने बहुत बड़ा नाम, लॉ के सामने बहुत बड़ी इमेज नहीं चाहिए।
मेरा सिर्फ ये कॉन्शियस कहता है, मेरा इनर कॉन्शियस ये कहता है कि मैं इस वक्त कोर्ट का जो केस है डीले ना करूं और इन बच्चों की और इन शेयर क्रॉपर्स की, बच्चे नहीं सॉरी, ये जो शेयर क्रॉपर्स हैं, पुअर फार्मर्स हैं, इनकी दिक्कत को समझूं। He asked the penalty due. और इस बात को कहने के लिए कोर्ट के सामने उन्होंने बोला अगर आपको लगता है कि मैं गलत हूँ तो जितनी भी पेनल्टी में है आप मुझ पर लगाना चाहते हैं आप लगा दीजिए, मैं आपको पेनल्टी पे कर दूंगा। The magistrate announced that he would pronounce sentence after 2 hour recess and asked Gandhi to furnish bail for those 120 minutes. Gandhi refused. Magistrate कौन है? जज, कोर्ट का जज, सिविल ऑफिसर और जज। प्रोनाउंस करना यानी कोई चीज़ को डिक्लेयर करना, रिसेस मतलब ब्रेक। तो जो जज थे कोर्ट के, उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, इसको पोस्टपोन नहीं करते, लेकिन मैं 2 घंटे के ब्रेक के बाद जो ऑर्डर है कि क्या रिजल्ट निकलना है वो अनाउंस करूंगा 2 घंटे के ब्रेक के बाद। लेकिन तब तक गांधी जी को बेल अपनी देनी पड़ेगी। बेल क्या होता है? Bail is an amount of money that one person has to been, that a person who has been accused of a crime pays to the law court so that they can be released until their trial. तो बेल वो अमाउंट होता है, वो पैसे होते हैं जो एक गुनहगार को पे करने पड़ते हैं कोर्ट को, ताकि कुछ देर के लिए उसको रिलीज मिल जाए जेल से, और वो कुछ देर कब, यानी अगली सुनवाई तक के लिए उसको रिलीज मिल जाए। तो मजिस्ट्रेट ने बोला ठीक है, मैं 2 घंटे बाद अपना अनाउंस करूंगा कि क्या, अ, सेंटेंस है, क्या रिजल्ट निकलेगा, तब तक गांधी जी अपनी बेल फिल कर दें। यानी वो कह रहे थे कि गांधी जी गुनहगार हैं, उन्होंने गलती करी है, वो पैसे भर दें तो तब तक के लिए हम फ्री छोड़ देंगे और उसके बाद नहीं तो आपको जेल में डाल देंगे। गांधी जी ने रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया कि मैं बेल किस बात की भरूं, किस बात का मैं गुनहगार हूँ, मेरे पे अभी कोई अभी केस थोड़ी लगा या मैं अभी गुनहगार साबित थोड़ी हुआ हूँ, हुआ हूँ जो मैं बेल पे करूँ, मैं तो फ्री था और फ्री ही रहूँगा। द जज released him without bail. तो जज अब क्या करे, क्योंकि उस, वो अपनी गलती में फंस गया है, तो उन्होंने, उन्होंने गांधी जी को रिलीज कर दिया बिना बेल पेमेंट के ही। Okay, when the court reconvened, the जज said he would not deliver the judgment for several days. Meanwhile, he allowed Gandhi to remain at liberty. Reconvened का क्या मतलब है? To start again after a small break, और लिबर्टी यानी फ्री, किसी को छोड़ देना। जब 2 घंटे के रिसेस के बाद जज या जो मजिस्ट्रेट थे वो आए तो उन्होंने क्या बोला, वापस स्टार्ट करके क्या बोला कि मैं जो अपना जजमेंट है, जो फ-, अपना फाइनल आंसर है, वो सेवरल डेज, बहुत सारे दिनों के बाद दूंगा, तब तक लिए गांधी जी फ्री रख सकते हैं, आपको, आपको कोई जेल वेल में नहीं डालेंगे। क्योंकि अगर वो गांधी जी को जेल में डाल देते तो थाउजेंड्स के नंबर में जितने भी शेयर क्रॉपर्स बाहर प्रेजेंट थे वो अटैक कर देते ब्रिटिश कोर्ट पर।
Rajendra Prasad, Brij Kishore Babu, Maulana Mazharul Haq and several other prominent lawyers had arrived from Bihar. They conferred with Gandhi. तो जितने भी ये फेमस लॉयर थे, राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना हजरतुल हक और बहुत सारे प्रोमिनेंट यानी जितने भी इंपॉर्टेंट और फेमस लॉयर्स थे, ये सब बिहार से आ गए गांधी जी के सपोर्ट में। कन्फर्ड का मतलब क्या होता है? डिस्कस। और अब जब उन, अब उनके ऊपर कोई बेल का भी कोई टेंशन नहीं है और अभी वो फ्री हैं, तो उन सब लोगों ने मिलकर आपस में डिस्कशन किया गांधी जी के साथ। और डिस्कशन किसके बीच में था? सारे फेमस लॉयर्स और गांधी जी के बीच में। क्या डिस्कशन था, आइए देखते हैं। What would they do if he was sentenced to prison? Gandhi asked. तो गांधी जी ने इस डिस्कशन में लॉयर्स से पूछा कि अगर मुझे जेल में डाल दिया, प्रिजन में यानी जेल में डाल दिया, तो तुम लोग क्या करोगे? Why the senior lawyer, uh, why? The senior law, uh, lawyer replied, they had come to advise and help him. If he went to jail, there would be nobody to advise and they would go home. तो जो सीनियर लॉयर था उन्होंने गांधी जी से बोला कि हम सब लोग यहाँ पर आपको एडवाइस करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए, आपके सपोर्ट में आए। अगर आप ही जेल में चले जाओगे तो हम किसे एडवाइस करेंगे? हमारे यहाँ रहने का कोई मतलब नहीं है, हम सब वापस अपने अपने घर चले जाएंगे। What about the injustice to the sharecroppers? Gandhi demanded. तो गांधी जी ने बोला ठीक है तुम लोग घर वापस चले जाओगे, पर शेयर क्रॉपर्स के साथ जो नाइंसाफी हो रही है उसका क्या, उनको इंसाफ कौन दिलाएगा? The lawyers withdrew to consult. Rajendra Prasad has recorded the upshot of their consultations. Withdrew to consult यानी कि left the place for discussion among themselves. तो यानी कि गांधी जी ने जब ये बोला कि उन, अ, शेयर क्रॉपर्स का क्या, तो ये बात सुन के जितने भी लॉयर्स थे वो कुछ देर के लिए थोड़ा साइड में चले गए, क्योंकि उन्हें इस मैटर में आपस में डिस्कस करना था कि हाँ यार गांधी जी तो सही बोल रहे हैं कि हम, हम चले जाएंगे अपने घर, गांधी जी चले गए जेल, तो इन शेयर क्रॉपर्स को इंसाफ कौन दिलाएगा। जो राजेंद्र प्रसाद थे उन्होंने ये जो पूरा अपशॉट था यानी जो पूरा कंक्लूजन निकला और जितना भी कंसल्टेशन हुई उनके आपस में, यानी जितने भी आपस में उनके डिस्कशंस हुए, वो लौट कर आकर गांधी जी को बताया। क्या बताया देखते हैं। उन्होंने ये सोचा, they thought amongst themselves that Gandhi was totally a stranger and yet he prepared to go to prison for the sake of the peasants. If they, on the other hand, being not only the residents of the adjoining districts but also those who have claimed to have served these peasants, should go home, it would be a shameful desertion. तो उन्होंने आपस में, लॉयर्स ने आपस के डिस्कशन में ये डिस्कस किया कि गांधी जी कौन है। गांधी जी तो किसी और स्टेट से आए हुए एक दूसरे इंसान है, वो तो हम, हमें ना हमें जानते हैं ना हम पेजेंट्स को जानते हैं, यानी इन शेयर क्रॉपर्स को जानते हैं, किसी को भी नहीं जानते। लेकिन फिर भी इनके जस-, इनको जस्टिस दिलाने के लिए वो कहाँ जाने के लिए तैयार हैं, जेल तक में जाने के लिए तैयार हैं। और ऑन दी अदर हैंड हम लोग तो इस, इस चंपारण डिस्ट्रिक्ट के ही हैं या इसके आसपास के रहने वाले ही हैं। इनफैक्ट हम लोगों ने तो इन शेयर क्रॉपर्स के केसेस पहले लड़े भी हैं, काफ़ी पास से इनको और इनकी प्रॉब्लम को देखा है हमने।
और अगर गांधी जी जेल चले गए और हम लोग अपने घर चले जाएंगे तो ये बहुत शर्मनाक डेजर्शन होगा। डेजर्शन यानी the action of leaving a place without helping people in a difficult situation. यानी अगर हम लोगों की, इन शेयर क्रॉपर्स की हेल्प करे बिना यहाँ से वापस चले जाएंगे अपने घर और उन्हें इस डिफिकल्ट सिचुएशन में छोड़, छोड़ जाएंगे तो ये हमारे लिए एक बहुत शर्मनाक बात होगी। तो ये पूरी चीज़ें राजेंद्र प्रसाद ने डिस्कशन के बाद बताई महात्मा गांधी जी को। They accordingly went back to Gandhi and told him they were ready to follow him to jail. तो सारे लॉयर्स ने आपस में डिस्कस किया और उन्होंने गांधी जी को आकर बोला कि अगर आप जेल में गए महात्मा जी, गांधी जी, तो हम भी आपके साथ जेल चलेंगे, यानी हम अब आपके साथ खड़े। The battle of Champaran is won, he exclaimed. और ये बात सुनकर गांधी जी बोले, समझ लो जो ग-, चंपारण का बैटल है, जो लड़ाई में हम लड़ रहे हैं इस वक्त, समझ लो हम जीत गए, क्योंकि अब हम सब एक साथ खड़े। Then he took a piece of paper and divided the group into two pairs and put down the order in which each pair was to be court arrest. फिर गांधी जी ने एक पेपर लिया और जितने भी लोग वहाँ पे, जितने भी लॉयर्स वहाँ प्रेजेंट थे, उन सब लॉयर्स को एक एक पेयर में, यानी दो दो लोगों को एक पेयर में रख के लिस्ट बना दी और बोला कि अगर मैं कोर्ट में जा, अगर मैं जेल में चला गया तो मेरे बाद एक एक पैर अपना कोर्ट अरेस्ट करेंगे, यानी कि अप कोर्ट में आकर बोलेंगे गांधी जी गए, अब हम दो, हम दो लोगों को भी अरेस्ट करो। फिर इनके बाद दो लोग और आएंगे जो पैर में थे, अब हमारी भी कोर्ट अरेस्ट कर दो, हम भी जेल में जाना चाहते हैं। तो ऐसे करके अपना अपना कोर्ट अरेस्ट करेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे ब्रिटिशर्स प्रेशराइज होंगे और शेयर क्रॉपर्स जो हैं और गुस्से में आएंगे और उनके सपोर्ट में आएंगे। तो ये प्लान बनाया था गांधी जी ने। Several days later, Gandhi received a written communication from the magistrate informing him that the lieutenant governor of the province had ordered the case to be dropped. Lieutenant governor कौन होता है? Deputy governor. Province यानी कि उस टेरिटरी, उस रीजन का। बहुत दिनों के बाद गांधी जी को कोर्ट का जो ऑर्डर है मजिस्ट्रेट के थ्रू, जज के थ्रू आया और उसमें ये लिखा था कि जो ल्यूटिनेंट गवर्नर, जो डेप्यूटी गवर्नर है इस टेरिटरी के, यानी इस पूरे एरिया के, उन्होंने ये ऑर्डर दिया है कि जो चंपारण वाला केस है वो ड्रॉप हो जाए, यानी कि खत्म हो जाएगा ये केस, यानी कि एक तरीके से समझो आप जीते। Civil disobedience had triumphed the first time in modern India. Civil disobedience का मतलब क्या होता है? Peaceful form of political protest. Triumph का मतलब वन, जीत जाना। तो गांधी जी सोचते हैं कि पहली बार हिंदुस्तान में शांतिपूर्वक जो प्रोटेस्ट करी था, जो हम लोगों ने आंदोलन किया था, वो हम जीत गए, यानी हमारे हित में बात होगी अब, यानी ब्रिटिशर्स हार मान ली और वो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हमारी गलती थी।
Gandhi and the lawyers now proceeded to a conduct of far flung inquiry into the grievances of the farmers. अब जब को, को केस जो है वो पूरा ड्रॉप हो चुका है, गांधी जी जीत चुके हैं, अब यानी उनके पास और टाइम था इस केस के बारे में इंफॉर्मेशन लेने का, क्योंकि अभी नेक्स्ट हियरिंग बची थी, फाइनल रिजल्ट अभी कोर्ट का बचा था। तो गांधी जी और जितने भी लॉयर्स थे उन्होंने फार फ्लंग इंक्वायरी करी, यानी कि बहुत डिटेल और इंक्वायरी करी ब्रिटिशर्स के खिलाफ, और जितने भी फार्मर्स थे, जितने भी शेयर क्रॉपर्स थे, उनकी ग्रेवियंसेस को यानी उनकी कंप्लेंट्स को डिटेल में सुना कि उनकी आखिर में और तकलीफें क्या हैं। Depositions by about 10,000 peasants were written down and notes made on other evidence. Depositions यानी कि फॉर्मल रिटन स्टेटमेंट्स। तो 10,000 पेजेंट्स, 10,000 शेयर क्रॉपर्स की रिटन स्टेटमेंट बनाई गई और उनमें पता चला कि उनकी क्या-क्या तकलीफें हैं, क्या-क्या उनकी कंप्लेंट्स हैं, और इसके जितने भी थे, जितने भी रिटन डॉक्यूमेंट्स हैं, इन सबके डिटेल्ड नोट्स बनाए गए ताकि हमारे पास और एविडेंस आए, यानी और प्रूफ आए, यानी प्रूफ हमारे बढ़ते गए। तो काफ़ी सारे इसके अलावा भी उन्होंने प्रूफ इकट्ठे किए ब्रिटिशर्स के खिलाफ। Documents were collected. The whole area throbbed with the activity of the investigators and the vehement protests of the landlords. अब जितने भी डॉक्यूमेंट, जितनी भी प्रूफ गांधी जी ने इकट्ठा किए थे वो सब उन्होंने एक साथ कलेक्ट कर लिए, और जो पूरा एरिया था वो थ्रॉब हो रहा था, यानी produce a lot of vibrations due to huge crowd, क्योंकि गांधी जी, उनके साथ उनके लॉयर्स और पूरे शेयर क्रॉपर्स का पूरा क्राउड इस तरीके से आ गया था जिस दिन फाइनल रिजल्ट आने वाला था केस का। पूरा एरिया समझो जैसे थ्रॉब हो रहा है, यानी कि पूरा वाइब्रेट हो रही थी जगह, क्योंकि इतनी भीड़ थी वहां पर। क्योंकि क्यों भीड़ हो रही थी? Because of the activity of the investigators. Investigators यानी कि इंस्पेक्टर्स, वहाँ पे बहुत सारे इंस्पेक्टर्स भी थे, क्योंकि वो लोग क्राउड को मैनेज नहीं कर पा रहे, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस और शोर हो रहा था। साथ ही साथ इस शोर और डिस्टर्बेंस के साथ जितने लैंडलॉर्ड्स थे, जितने ब्रिटिशर्स थे, वो भी वेहमेंट शो कर रहे थे, यानी कि showing strong feeling, forceful, passionate और इंटेंस। वो भी बहुत गुस्से में थे और वहाँ पे जितने लैंडलॉर्ड्स थे वो क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट, यानी वो लोग भी आंदोलन कर रहे थे। तो बेसिकली सब लोग वहाँ पे आंदोलन कर रहे थे, एक दूसरे के खिलाफ कर रहे थे, तो जगह बहुत कंफ्यूज और केओस में हो गई थी। In June Gandhi was summoned to Sir Edward Gait, the lieutenant governor. तो फिर जून में गांधी जी को किसने बुलाया? समन्ड यानी कॉल्ड अपॉन, किसने बुलाया? सर एडवर्ड गेट ने बुलाया, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर थे उस एरिया के। Before he went, he met leading associates and again laid detailed plans for civil disobedience if he should not return. तो जब लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जून में गांधी जी को अपने पास बुलाया तो जाने से पहले वो अपने सारे लीडिंग एसोसिएट्स यानी जितने भी पॉपुलर सपोर्टर्स थे, जितने भी लॉयर्स उनके उनके साथ खड़े थे और जितने भी सपोर्टर्स थे उनको बोलकर गए कि मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिलने जा रहा हूँ, उन्होंने मुझे बुलाया है, हो सकता है वो मुझे फोर्सफुली जेल में बंद कर दें। अगर वो मुझे जेल में बंद कर दे तो अपना वही जो हमने पुराना वाला प्लान डिसाइड किया था उसी पे जाना, पेयर्स में अपने आप का कोर्ट अरेस्ट करते जाना जो हमने पहले डिसाइड किया था। Gandhi had 4 protracted interviews with the lieutenant governor, who as a result appointed an official commission of inquiry into the indigo sharecroppers situation. Protracted का मतलब क्या होता है? Lasting for a long time और a longer than expected. जब गांधी जी लेफ्टिनेंट गवर्नर से मीटिंग करने गए तो उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी लंबी ये इंटरव्यू हो जाएगा। 4 पार्ट्स में उनके इंटरव्यूज हुए गांधी जी के, जो कि बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन के थे, और उसमें उन्होंने ऑफिशियल कमीशन ऑफ इंक्वायरी को सब बताया कि indigo की और शेयर क्रॉपर्स की क्या सिचुएशन है, कितना ना इंसाफी हुई शेयर क्रॉपर्स की, वो सब गांधी जी ने लेफ्टिनेंट गवर्नर को बताया। The commission consisted of landlords, government officials and Gandhi as the sole representative of the peasants. जो वहाँ पर मीटिंग चल रही थी लेफ्टिनेंट गवर्नर और गांधी जी के बीच में, उस पूरी मीटिंग में कौन-कौन था? उस पूरी मीटिंग में लैंडलॉर्ड्स थे, यानी जिन जो लैंड के ओनर्स थे ब्रिटिशर्स, वो लोग थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे, गवर्नमेंट के बड़े बड़े लोग थे, गांधी जी ये दो थे और गांधी जी थे, और गांधी जी सोल रिप्रेजेंटेटिव थे पेजेंट्स के, क्योंकि ये केस लैंडलॉर्ड्स और किसके बीच में हो रहा था? शेयर क्रॉपर्स के बीच में, तो इतने थाउजेंड्स की तादाद में शेयर क्रॉपर्स तो जाएंगे नहीं, तो पूरे शेयर क्रॉपर्स के अकेले रिप्रेजेंटेटिव यानी अकेले उनके बिहाफ पे बोलने वाले एक ही पर्सन थे वहां पे गांधी जी। तो ये, ये लोग उस वक्त मीटिंग में प्रेजेंट थे। Gandhi remained in Champaran for an initial uninterrupted period of 7 months and then again for several shorter visits. तो जब ये केस स्टार्ट हुआ था तो इनिशियली यानी शुरुआत में गांधी जी अनइंटरप्टेड यानी कंटिन्यूसली 7 मंथ्स के लिए रुके और फिर बाद में वो अपने आश्रम अप डाउन करते रहते थे और शॉर्ट शॉर्ट विजिट्स के लिए बार बार आते रहते थे। The visit undertaken casually on the entreaty of the unlettered peasant in the, accept, uh, in the expectation that it would last a few days occupied almost a year of Gandhi's life. Unlettered peasant का मतलब क्या होता है? Here Rajkumar Shukla who was illiterate, यानी यहाँ पे अनलेटर्ड पेजेंट का मतलब होता है वो पेजेंट, वो पुअर फार्मर जो अनपढ़ है और पढ़ा लिखा नहीं है। और यहाँ पे किसकी बात हो रही है? राजकुमार शुक्ला की। एंट्रीटी का मतलब अ हम्बल रिक्वेस्ट, जब कोई किसी से रिक्वेस्ट करता है किसी चीज़ के लिए। तो गांधी जी यहाँ पे बताते हैं कि मैं जब चंपारण विजिट के लिए गया था तो मुझे लगा था कि एक पुअर पेजेंट, एक इलिटरेट पेजेंट जिसका नाम राजकुमार शुक्ला था, उसने मेरे से एक हम्बल रिक्वेस्ट करी थी कि प्लीज़ आप चंपारण आओ और हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करो, शेयर क्रॉपर्स की प्रॉब्लम को। तो मुझे लगा था कि मैं फ्यू डेज में, कुछ दिन में ही प्रॉब्लम सॉल्व कर लूँगा और फ्री होके आ जाऊँगा। लेकिन इस पूरे इशू ने मेरा पूरा एक साल ले लिया, यानी 1916 से लेकर 1917 तक पूरा एक साल मुझे पूरा वहाँ पे ऑक्यूपाई हो गया था। मैं शुरुआत में सेवन मंथ्स तक मैं कंटिन्यूस रहा था, फिर अप डाउन करता रहता था मैं अपने आश्रम सेवाग्राम में, और शॉर्टर शॉर्टर विजिट्स के लिए छोटी छोटी विजिट्स बार बार मैं आता था। तो बेसिकली पूरा साल लग गया था गांधी जी को इनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने में। The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence against the big planters, and when they saw this, they agreed in principle to make refunds to the peasants. Assembled का मतलब gathered, इकट्ठा होना एक जगह पर। क्रशिंग माउंटेन यानी कि ह्यूज माउंटेन, बहुत बड़ा माउंटेन। और प्लांटर्स मतलब वो सारे लैंडलॉर्ड्स। तो प्लांटर्स का मतलब क्या है, जितने भी लैंडलॉर्ड्स थे, ब्रिटिशर्स थे, उनकी बात हो रही है यहाँ पे। तो वो बोल रहे हैं कि एक, एक, एक ऑफिशियल इंक्वायरी जो थी वो बिठाई गई और उसमें सब लोग इकट्ठा हुए और उसमें जो लैंडलॉर्ड्स थे, जो प्लांटर्स थे, उनके अगेंस्ट क्रशिंग माउंटेन यानी ह्यूज अमाउंट ऑफ एविडेंस बताया गांधी जी ने कि आप लोग कितने गलत हो, यानी कि उनके लिए उनकी लिस्ट ऑफ गलतियां बताई यहाँ पर गांधी जी ने। और जब उन्होंने अपनी गलतियां देखी, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ठीक है हमारी गलती है और जितना पैसा हमने ज़बरदस्ती आपसे लिया है वो हम रिफंड कर देंगे पेशेंट्स को, रिफंड यानी कि वापस कर देंगे। But how much must we pay, they asked Gandhi. तो गांधी जी से ब्रिटिशर्स ने पूछा कि ठीक है वापस करेंगे पर कितना पे करें, तो उन्होंने ये चीज़ गांधी जी से पूछी। They thought he would demand repayment in full of the money which they had illegally and deceitfully extorted from the sharecroppers. Deceitfully मतलब डिसऑनेस्टी, यानी कि धोखे से जब किसी से कोई चीज़ लेते हैं। एक्सटॉर्टेडली यानी कि टेकन बाय फोर्स, जब हम किसी से कोई चीज़ ज़बरदस्ती ले लेते हैं। तो जब गांधी जी से उन्होंने पूछा कि हम आपको कितने पैसे रिफंड करें, तो उन्होंने सोचा कि गांधी जी फुल अमाउंट बोलेंगे, यानी जितना पैसा हमने इन लोगों से ज़बरदस्ती धोखे से इन शेयर क्रॉपर से लिया है वो हमको पूरा रिफंड करने के लिए बोलेंगे। He asked only 50%, पर गांधी जी ने कितने रुपए का रिफंड मांगा, सिर्फ 50% पैसा वापस मांगा। There he seemed adamant, writes Reverend J Z Hodge, a British missionary in Champaran who deserved, who observed the entire episode at close range. Adamant का मतलब क्या होता है? फर्म, यानी दृढ़, अपने आ, अपने डिसीजन से जो टस से मस ना हो वो।
और रेवरेंड का मतलब क्या है? रिस्पेक्टेड, जिस इंसान को बहुत रिस्पेक्ट दी जाती है। तो जब गांधी जी ने 50% पैसा वापस रिफंड मांगा तो जब उन्होंने ये चीज़ बोली वो काफ़ी एडमेंट दिख रहे थे, यानी कि काफ़ी फर्म दिख रहे थे, यानी कि वो उस डिसीजन से न टस से मस होएंगे, कुछ भी अपना डिसीजन चेंज नहीं करेंगे। और ये चीज़ किसने बताई? रिस्पेक्टेड जे जेड हॉड्ज ने बताई। ये एक बहुत ही रिस्पेक्टेड ब्रिटिश मिशनरी थे, अ, चंपारण के। मिशनरी यानी कि बेसिकली क्रिश्चियन कम्युनिटी, कुछ रिलीजियस थे, ये क्रिश्चियन कम्युनिटी से बिलोंग करते थे और काफ़ी रिलीजियस थे, इसलिए इनको चंपारण में काफ़ी रिस्पेक्ट दी जाती थी। तो जे जेड हॉड जो कि काफ़ी रिस्पेक्टेड मिशनरी कम्युनिटी के पर्सन थे चंपारण में, उन्होंने ये चीज़ बहुत क्लोजली ऑब्जर्व करी थी, पूरा ये चीज़ देखी थी उन्होंने जब ये इंक्वायरी बिठाई गई थी। तो उन्होंने देखा कि गांधी जी ने जब 50% मांगे तो बिल्कुल एडमेंट थे, यानी कि उन्होंने डिसाइड कर लिया था हम टस से मस नहीं होंगे इस डिसीजन से। Thinking probably that he would not give way, the representative of the planters offered to refund to the extent of 25%, and to his amazement, Mr. Gandhi took him at his word, thus breaking the deadlock. Not give way का मतलब क्या होता है? Not accept something, जो इंसान एक्सेप्ट नहीं करेगा, जो उसने बोला है वो मानना ही पड़ेगा। अमेजमेंट का मतलब सरप्राइज, शॉक हो जाना। डेडलॉक, डेडलॉक का मतलब वो सिचुएशन जो आगे नहीं बढ़ रही, जिसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही, जिसमें कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा। तो यहाँ वो बोल रहे हैं कि thinking probably that he would not give way. Britishers सोच रहे थे कि गांधी जी बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे उनका ऑर्डर, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने बोला कि हम आपको 50% रिफंड नहीं करेंगे, हम आपको सिर्फ 25% रिफंड करेंगे। तो गांधी जी जो कि ऐसा लग रहा था बिल्कुल फर्म है, मानेंगे ही नहीं 50% से नीचे, तो उन्होंने ये 25% वाला जो, अ, जो, अ, जो इनका जो डिसीजन था ब्रिटिशर्स का वो एक्सेप्ट कर लिया, जो कि उन सबके लिए बहुत सरप्राइजिंग था, क्योंकि उन्हें लगा था ये तो मानेंगे ही नहीं 50% में। लेकिन उनके सरप्राइज में उनको शॉक लगा कि गांधी जी 25% रिफंड में मान गए। और उन्होंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि उनको ये डेडलॉक तोड़ना था। डेडलॉक क्योंकि वहां पे एक ऐसी सिचुएशन बन गई थी जिसमें ना कोई जीत रहा था ना हार रहा था, यानी गांधी जी 50% से नीचे नहीं उतर रहे थे और वो लोग 25% से ऊपर दे नहीं रहे थे। तो इसमें सबका टाइम वेस्ट हो रहा था और इसमें बेसिकली एक डेडलॉक सिचुएशन आ गई थी जिसमें कोई नहीं जीत रहा था। तो गांधी जी ने ये डेडलॉक सिचुएशन तोड़ी और 25% रिफंड की जो बात थी ब्रिटिशर्स की वो मान गए। This settlement was adopted unanimously by the commission. तो जो भी कमीशन थी, जो भी गांधी जी के सपोर्टर्स थे, सबने उन्होंने यूनानिमसली यानी कि विदाउट अपोजिशन, बिना किसी दिक्कत के इस रिफंड वाली सिचुएशन को मान लिया सबने।
Gandhi explained that the amount of the refund was less important than the fact that the landlords had been obliged to surrender part of the money and with it part of their prestige. Obliged का मतलब क्या होता है? Made legally bound to do something. वो लोग ये करना मान गए, ब्रिटिशर्स मान गए। और प्रेस्टीज यानी कि ऑनर या फिर किसी का सेल्फ रिस्पेक्ट। जब गांधी जी ने 25% अमाउंट वापस दिलवा दिया शेयर क्रॉपर्स का, तो उन्होंने ये चीज़ बोली सबसे कि मेरे लिए ये 25% पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंस्टेड मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि ब्रिटिशर्स झुके और उन्हें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फील हुई कि हमने गलत किया और हम कुछ अमाउंट ऑफ पैसा वापस करेंगे, यानी हमने ब्रिटिशर्स को गलती मनवाई और हमने उन्हें झुकाया और उन्होंने हमें 25% पैसा वापस किया। साथ में उनकी प्रेस्टीज भी गई, यानी जो वो अपने आप को सेल्फ रिस्पेक्ट में मानते थे, अपने आप को बहुत ऑनरेबल मानते थे, वो भी उन लोगों की जो सेल्फ रिस्पेक्ट थी हम सबके सामने गिरी। मेरे लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी गांधी जी ने ऐसा बोला। Therefore, as far as the peasants were concerned, the planters had behaved as lords above the law. तो बोल रहे हैं, और अगर लैंडलॉर्ड्स की बात करें, जो प्लांटर्स यानी जो लैंडलॉर्ड्स अगर उनकी बात करें, तो उन लोगों ने पेशेंट्स के साथ बहुत बुरा व्यवहार किया है, बहुत बैड बिहेवियर किया है, और वो अपने आप को ऐसा कंसिडर करते थे कि हम तो लॉ के ऊपर लॉर्ड्स हैं, यानी हम तो कानून के भी ऊपर हैं, हम तो भगवान हैं। तो ऐसा बिहेव करते थे लैंडलॉर्ड्स शेयर क्रॉपर्स के साथ। तो जो लोग ऐसा बिहेव करते थे, इतने प्राउडी थे जो लोग, उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट गिरी, उन्होंने अपनी गलती मानी और उन्होंने पैसा कुछ परसेंट ही सही पर हमें दिया। ये बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी गांधी जी के लिए, ना कि पैसा। Now the peasant saw that he had rights and defenders. He learned courage. अब जो पेजेंट्स थे, जो शेयर क्रॉपर्स थे, उन्होंने देखा कि उनके पास अब राइट्स हैं, उनके पास भी कई सारे हक हैं और डिफेंडर्स भी हैं, यानी उनको परेशानियों से बचाने वाले प्रोटेक्टर्स भी हैं, लोग हैं। और इससे उनको क्या मिली? करेज, यानी उनको हिम्मत मिली, उनके मन से अब डर खत्म हुआ ब्रिटिशर्स का। Events justified Gandhi's position. Within a few years, the British planters abandoned their estates, which reverted to the peasants. Justified मतलब marked by a good and legitimate reason. जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा, ब्रिटिशर्स को गांधी जी की पोजीशन पता चलती गई कि ये कोई नॉर्मल पेजेंट नहीं है, ये तो कोई बहुत फेमस इंसान है जो साउथ अफ्रीका से अपनी लॉ पढ़ के आए हैं और ये तो एक फ्रीडम फाइटर है। जैसे जैसे गांधी जी की सक्सेस उन्होंने देखी, उन्होंने उनकी पोजीशन आइडेंटिफाई कर ली ब्रिटिशर्स ने कि ये बहुत मतलब फेमस इंसान है। और कुछ सालों बाद ही जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे उन्होंने अपने एस्टेट्स, एस्टेट्स यानी जो उनकी जो प्रॉपर्टी के जो पार्ट्स थे, अलग अलग लैंड के जो पार्ट्स थे, उनको अबैंडन कर दिया, यानी उनको छोड़ दिया, यानी लैंड के जो वो ओनर्स थे अब वो ओनर्स नहीं रहे। और जो पूरी लैंड थी वो किसको रिवर्ट कर दी थी, किसके पास वापस चली गई थी? पुअर पेजेंट्स के पास।
तो फाइनली ब्रिटिशर्स ने अपना लैंड पे जो अपनी ओनरशिप थी वो छोड़ी और ओनरशिप अब किसके पास चली गई? पेशेंट्स के पास। अब लैंड लैंड पे जो शेयर क्रॉपर्स काम करते थे वो as a tenant, as a किराएदार काम नहीं करते थे, अब वो खुद ओनर बन गए थे लैंड के। indigo शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर्ड और जो पूरा कॉन्ट्रैक्ट था 15% वाला indigo बनाना और 15% वाला कॉन्ट्रैक्ट, वो कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीटली अब खत्म हो गया। उसमें ब्रिटिशर्स का अब कोई रोल नहीं है क्योंकि ओनर्स लैंड के अब कौन है? Share croppers. Gandhi never contented himself with a large political or economic solutions. He saw the cultural and social backwardness in the Champaran villages and wanted to do something about it immediately. Contented यानी कि सेटिस्फाइड. तो गांधी कभी भी ये चीज़ें देख के सेटिस्फाइड नहीं होते थे कि इतने सारे पॉलिटिकल सोल्यूशंस हैं हमारे पास, या मैंने कितना अच्छा कर दिया चंपारण के शेयर क्रॉपर्स के लिए, उनके पास लैंड आ गई है अब, ये सब देख के वो सेटिस्फाई नहीं होते थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा कि चंपारण एक बहुत छोटी सी जगह है, वहाँ पे कल्चरल और सोशल बैकवर्डनेस बहुत ज़्यादा है, वहाँ के लोग बहुत पिछड़े हुए हैं और वहाँ बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं है। अब ये चीज़ गांधी जी को नेक्स्ट चीज़ थी जो टेंशन दे रही थी बहुत, और वो इमीडिएटली जल्द से जल्द इन लोगों की लाइफ को अच्छी बनाने के लिए कुछ करना चाहते थे। He appealed for teachers. Mahadev Desai and Narhari Parikh, two young men who had just joined Gandhi's disciple and their wives volunteered for the work. Disciples यानी कि फॉलोअर्स, जो किसी को फॉलो करते हैं। तो गांधी जी ने जल्द से जल्द सोचा कि यहाँ पे बिल्कुल भी बच्चे जो हैं पढ़े लिखे नहीं हैं, यहाँ पे स्कूल्स नहीं, तो उन्होंने दो टीचर्स अपॉइंट करे और उनका नाम था महादेवी देसाई एंड नरहरि पारिख। ये दोनों उसी टाइम गांधी जी के डिसाइपल्स बने थे, यानी उनके फॉलोअर बने थे, गांधी जी के ही चीज़ों को फॉलो करते थे। तो उन्होंने इन दो टीचर्स को चंपारण में एज अ टीचर रख दिया और इन्हीं दोनों की जो वाइफ्स थी वो भी वहाँ पर टीचिंग में इनकी हेल्प करती थी चंपारण डिस्ट्रिक्ट में। Several more came from Bombay, Poona and other distant parts of land. और भी बहुत सारे टीचर्स आए थे बॉम्बे से, पूना से और अलग-अलग पार्ट्स ऑफ इंडिया से टीचर्स अपॉइंट हुए चंपारण की डिस्ट्रिक्ट में। Devadas, Gandhi's youngest son, arrived from the ashram and so did Mrs. Gandhi. Primary schools were opened in 6 villages. और गांधी जी ने सेवाग्राम जो उनका आश्रम है वहाँ से अपने सबसे छोटे बेटे देवादास इनको भी बुलवाया कि तुम भी आओ और यहाँ के लोगों की लाइफ अपलिफ्टमेंट हमें करनी है। और वहाँ के 6 विलेजेस में उन्होंने प्राइमरी स्कूल्स भी खुलवाए। ऑल्सो उन्होंने किसको बुलवाया अपने आश्रम से? उनकी वाइफ मिसेस गांधी, मिसेस, अ, कस्तूरबाई गांधी को भी बुलवाया कि तुम भी आओ यहाँ पे, तुम आकर चंपारण के लोगों की हेल्प करो।
Kasturbai taught the ashram rules on personal cleanliness and community sanitation. तो कस्तूरबाई जो कि गांधी जी की वाइफ थी, उन्होंने चंपारण के लोगों को क्या सिखाया? क्लीनलीनेस यानी साफ सफाई में रहना और कम्युनिटी सैनिटेशन सिखाया, क्योंकि चंपारण में ड्रेनेज सिस्टम, सैनिटेशन सिस्टम नहीं था। तो किस तरीके से साफ सफाई मेंटेन करनी और हाइजीन में हाइजीनिक रहना, ये सब वहाँ की लेडीज़ को और वहाँ के लोगों को कस्तूरबाई जो कि गांधी जी की वाइफ थी उन्होंने सिखाया। हेल्थ कंडीशंस वर मिजरेबल। जो गा-, जो चंपारण की जो कंडीशन थी उसकी हेल्थ कंडीशंस बहुत मिजरेबल थी, यानी बहुत बैड थी, वहाँ पे प्रॉपर मेडिकल सिस्टम नहीं था। Gandhi got a doctor to volunteer his services for 6 months. Volunteer करना यानी कि a person who offers a service for free of cost. तो गांधी जी ने एक डॉक्टर को बुलवाया चंपारण में और वो उसने 6 मंथ्स तक चंपारण में अपनी सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ के लोगों को दी। 3 medicine were available, castor oil, quinine and sulphur, sulphur ointment. तो वहाँ पे उनके पास 3 मेडिसिन अवेलेबल थी डॉक्टर के पास, एक castor oil which is this, ये कैस्टर ऑयल, दूसरी थी क्यूनिन और तीसरी थी सल्फर ट्यूब, ये ऑइंटमेंट था यानी ट्यूब था। तो ये 3 अब मेडिसिन चंपारण में अवेलेबल थी जो कि पहले नहीं थी। Anybody who showed a coated tongue was given a dose of castor oil. जिस भी दिक-, अ, पेशेंट को दिक्कत होती थी डॉक-, अ, और वो डॉक्टर के पास बताते थे कि कोटेड टंग है यानी कि टंग में प्रॉब्लम है, गला खराब है, तो उसको कैस्टर ऑयल दिया जाता था। जिसको मलेरिया फीवर होता था उसको क्यूनिन और कैस्टर ऑयल साथ में दिया जाता था इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। एनीबडी विद स्किन इरप्शंस, जिसको भी स्किन प्रॉब्लम्स होती थी, इरप्शंस यानी स्किन रिलेटेड स्पॉट्स होते थे, रैशेज होते थे या मार्क्स आ जाते थे स्किन पे, अलग-अलग निशान आ जाते थे, उन लोगों को क्या दिया जाता था? ऑइंटमेंट प्लस कैस्टर ऑयल। उनको ऑइंटमेंट यानी ट्यूब और कैस्टर ऑयल दिया जाता था स्किन पे लगाने के लिए। Gandhi notice the filthy state of women's clothes. Gandhi ji ने एक और चीज़ नोटिस करी चंपारण में कि वहाँ पे जितनी भी लेडीज है चंपारण में उनके कपड़े बहुत गंदे रहते हैं, बहुत डर्टी रहते हैं। He asked Kasturbai to talk to them about it. तो गांधी जी ने अपनी वाइफ कस्तूरबाई को बोला कि तुम इनसे इस बारे में डिस्कशन करो और उनको क्लीनलीनेस सिखाओ। One woman took Kasturbai into her hut and said, Look, there is no box or cupboard here for clothes. The sari I am wearing is the only one I have. एक लेडी चंपारण की जिसने कस्तूरबाई को अपने हट में, अपने झोपड़े में ले गई और बोला कि देखो हमारे घर में कोई बॉक्स नहीं है, कोई कबर्ड नहीं है जिस पे हम कपड़े रखें। जो इस वक्त मैंने साड़ी पहनी हुई है, this is the only sari I have, यानी एक ही साड़ी है मेरे पास जो मैंने भी पहनी हुई है। तो इससे पता चलता है कि चंपारण में कितनी गरीबी भी थी, बहुत बैकवर्ड था चंपारण।
During his long stay in Champaran, Gandhi kept a long distance watch on the ashram. He sent regular instructions by mail and asked for financial accounts. अब गांधी जी यहाँ चंपारण में थे, यहाँ के लोगों की कंडीशन को सुधारने में लगे हुए थे, लेकिन on the other hand Sevagram जो उनका आश्रम था गुजरात में, वहाँ पर भी वो कंटिन्यूसली इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे रेगुलरली। वहाँ पे वो लोग क्या कर रहे थे, देख रहे थे कि वहाँ पर भी सब कुछ प्रॉपर चल रहा है नहीं चल रहा है। तो वो अपने इंस्ट्रक्शंस मेल के थ्रू भेजते थे आश्रम में और वहाँ से फाइनेंशियल अकाउंट्स भी मंगवाते थे, यानी कि पूरा हिसाब किताब जो था आश्रम का वो भी मंगवाते थे। बेसिकली ये रहा चंपारण जहाँ पर गांधी जी थे और ये है गुजरात जहाँ पर उनका आश्रम था। तो इतनी दूर से बैठकर भी वो मेल्स करते थे और चंपारण को देखने के साथ साथ अपने आश्रम को भी मैनेज करते थे। Once he wrote to the residents that it was time to fill the old latrine trenches and dig new ones, otherwise the old ones would begin to smell bad. एक दिन जब गांधी जी चंपारण में थे तो वहां से उन्होंने लिखा, लेटर लिखा यहाँ के रेजिडेंट्स को, आश्रम के रेजिडेंट्स को कि जितने भी ट्रेंचेस हैं यानी पिट्स हैं उसको फिल कर दो, अदरवाइज बहुत बुरी स्मेल आएगी। अब उस ज़माने में, पुराने ज़माने में प्रॉपर सैनिटेशन और सीवेज सिस्टम नहीं होता था, ना ही प्रॉपर वॉशरूम्स हुआ करते थे। लोग क्या करते थे, पिट्स डिग करते थे, यानी ऐसे गड्ढे डिग करते थे और इसी में ही अपना सब कार्यक्रम करते थे। ओके, अब क्या होता था, कुछ टाइम बाद अगर इन पिट्स को क्लोज नहीं किया जाएगा तो वहाँ बहुत ज़्यादा स्मेल हो जाती थी। तो गांधी जी ने बोला कि ये जितने भी पिट्स हैं, जो लैट्रीन ट्रेंचेज हैं, इनको सबको आप अब बंद कर दो और नए पिट्स डिग करो, नए गड्ढे खोदो, अगर ऐसा नहीं किया तो वहाँ पे स्मेल हो जाएगी। तो ये इंस्ट्रक्शन उन्होंने चंपारण से बैठ के इधर आश्रम के लोगों को दिया। The Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. जो चंपारण का एपिसोड था, जो चंपारण की पूरी कंडीशन थी जो गांधी जी ने सॉल्व करी थी, वो एक टर्निंग पॉइंट था गांधी जी की लाइफ में, यानी उनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आया इस इंसिडेंस के बाद। What I did, he explained, was a very ordinary thing. I declared that the British could not order me about in my own country. तो गांधी जी कहते हैं इंटरव्यू में लुइस फिशर से कि मैंने जो किया बहुत ऑर्डिनरी, बहुत नॉर्मल सी चीज़ थी। मैं बस इतना चाहता था कि मेरे घर में, यानी मेरी कंट्री में मुझे बाहर के ब्रिटिशर्स ऑर्डर नहीं दे सकते। मेरी कंट्री में मैं अपने अप, अपने हिसाब से चलूंगा, मुझे ब्रिटिशर्स ऑर्डर नहीं देंगे और ना ही मैं उनके ऑर्डर्स को मानूंगा। But Champaran did not begin as an act of defiance. It grew out of attempt of to elevate the distress of large number of poor patients. Defiance यानी किसी के ऑपोजिशन खड़े होना, यानी किसी के आप अगेंस्ट खड़े हो गए हो। एलिवेट करना किसी की दिक्कत को रिड्यूस करना, कम करना। डिस्ट्रेस यानी जो किसी के साथ टॉर्चर हो रहा है। तो गांधी जी कहते हैं कि जब मैंने चंपारण का ये जब गया और उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने गया था तो मैं किसी डिफायंस के प्रोसेस, अ, डिफाइंस के पर्पस पे नहीं गया था। यानी जब मैं चंपारण जा रहा था तो मैं ये सोच के नहीं गया था कि मैं तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट खड़ा हो जाऊंगा, मैं कोर्ट के बाहर इतने सारे लोगों को इकट्ठा कर लूँगा। मैंने ये नहीं सोचा था। मैं तो इसलिए गया था ताकि मैं जो पुअर पेजेंट्स हैं उनकी लाइफ में जितने टॉर्चर हो रहे हैं, जितनी तकलीफें हो रही हैं ब्रिटिशर्स की वजह से, उनको कम करने गया था, उनको सॉल्व करने गया था। लेकिन ये तो एक बहुत बड़ा इशू बन गया, यानी ये एक बहुत बड़ा चैप्टर बन गया। This was a typical Gandhi pattern. His politics were intertwined with the practical day-to-day problems of the millions. Intertwined यानी कि twisted together. तो ये जो गांधी जी ने सॉल्व करी चंपारण की प्रॉब्लम, ये गांधी जी के पैटर्न के हिसाब से थी। इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं थी और सब कुछ प्रैक्टिकल था। जो डे टू डे प्रॉब्लम्स होती है हज़ारों लोगों की, उन उसको सॉल्व करने के पर्पस पे होते हैं हमेशा गांधी जी, जिसमें नॉन वायलेंस होता है, यानी गांधी जी अहिंसावादी है, मार पीट में बिलीव नहीं करते, शांतिपूर्वक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में बिलीव, बिलीव करते हैं, और वही हुआ चंपारण में भी। His was not a loyalty to abstractions, it was a loyalty to living human beings. Abstractions मतलब something which exists only on idea, कोई चीज़ जो आपके सिर्फ ख्यालों में, आपके व्यूज़ में रहती है। तो गांधी जी बोलते हैं ये सब चीज़ें जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये एब्स्ट्रैक्शंस नहीं है, सिर्फ मेरे थॉट्स नहीं है, मेरी लॉयल्टी लिविंग बींग्स के ऊपर है, यानी जो मैं सोचता हूँ इंसानों के लिए वो मैं करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। In everything Gandhi did, moreover, he tried to mold a new free India who could stand on his own feet and thus make free India. तो गांधी जी जो भी करते हैं, जो भी उनके एक्शंस होते हैं, उसका, उसमें उनका मेन मोटिव, मेन पर्पस यही होता है कि इंडिया फ्री हो जाए, इंडियन, इंडियंस जितने भी हैं वो अपने पैरों पर खुद खड़े होएं और किसी के ऊपर डिपेंड ना करें। दस मेकिंग फ्री इंडिया, यानी वो बेसिकली इंडिया को, हिंदुस्तान को आज़ाद चाहते थे, जो अपने ऊपर ही सेल्फ रिलायबल रहे, यानी अपने ऊपर ही हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी रखे, किसी पर डिपेंडेंट ना हो। Early in the Champaran action, Charles Freer Andrews, the English pacifist who had become a devotee follower of the Mahatma, came to bid Gandhi farewell before going on a tour to tour of duty to the Fiji Islands. Pacifist. Pacifist कौन होते हैं? Peacemaker. Pacifist वो लोग होते हैं जो हर वक्त वो ही काम करते हैं जिससे पीस बना रहे, शांति बनी रहे, लड़ाई झगड़े और वायलेंस ना हो। चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज, ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज है और ये एक पैसिफिस्ट थे, यानी ये पीस मेकर थे, लड़ाई झगड़े में बिलीव नहीं करते थे। जब गांधी जी चंपारण आए थे और उनकी इतनी अच्छी अच्छी हैबिट्स देख के ये गांधी जी के फॉलोअर बन गए, यानी गांधी जी को हमेशा फॉलो करते थे। और ये एक इंग्लिश थे, यानी कि he was an English man, Britisher थे। Okay, जब चंपारण का केस कंप्लीट हो गया तो ये गांधी जी को क्या करने आए, फेयरवेल देने आए थे। यानी बेसिकली ये गांधी जी से लास्ट टाइम मिलने आए थे, क्योंकि ये कहाँ जा रहे थे, ये फिजी आइलैंड्स जा रहे थे किसी ड्यूटी के लिए, अपने किसी काम के लिए। तो बेसिकली गांधी जी को बाय बाय बोलने आए थे। Gandhi's lawyer friends thought it would be a good idea for Andrews to stay in Champaran and help them. तो गांधी जी के जितने भी लॉयर थे, जितने भी फ्रेंड्स थे, उन्होंने गांधी जी को ये आइडिया दिया कि काम करते हैं, ये तो तुम्हारा फॉलोअर है, ये तुम्हारी हर बात मानता है, इसको अपने साइड कर लेते हैं, ये इंग्लिश मैन है, हमारे साइड रहेगा तो हमें, अ, यू नो एक, एक, एक पॉजिटिव चीज़ होगी हमारे साथ कि एक इंग्लिश मैन हमारे सपोर्ट में है, तो इसको बोल दो कि तुम यहीं रुक जाओ चंपारण में हमारे साथ, हमारे हेल्प के लिए। Andrews was willing if Gandhi agreed, और एंड्रयू रुक भी जाते अगर गांधी जी इस बात को मानते। But Gandhi was vehemently opposed. Vehemently यानी कि in an intense manner, strongly. Gandhi ji ने लॉयर्स की इस बात को बिल्कुल अपोज किया, इस बात के बिल्कुल अगेंस्ट थे। उन्होंने बोला बिल्कुल भी नहीं, हम बिल्कुल एक इंग्लिश मैन को अपने सपोर्ट में खड़ा नहीं करेंगे। और ऐसा क्यों बोला, आइए देखते हैं। He said, you think that in this unequal fight it would be helpful if we have an Englishman on our side? तो गांधी जी ने लॉयर्स को बोला कि तुम्हें क्या लगता है ये जो एक अनइक्वल फाइट है, यानी दो लोग जिसमें कोई इक्वालिटी नहीं, एक तरफ शेयर क्रॉपर्स जो कि बेचारे इतने डरे हुए रहते हैं, इतने गरीब होते हैं, और एक तरफ जो ब्रिटिशर्स हैं जो इतने पावरफुल हैं, जो हमेशा इनको डोमिनेट करते हैं, इस अनइक्वल फाइट में तुम क्या चाहते हो कि मैं एक इंग्लिश मैन को अपने साथ, साथ में रख लूँ, उसको अपना सपोर्टर बना लूँ? This shows the weakness of your heart. तो वो बोलते हैं इससे ये पता चलता है कि तुम लोग दिल से कितने कमज़ोर हो, कितने वीक हो, खुद अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते, तुम्हें दूसरे पे डिपेंड हो रहे हो कि तुम हमारे साथ आ जाओ तो हम एक लड़ाई जीत जाएं। The cause is just and you must rely upon yourselves to win the battle. तो उन्होंने बोला जो कॉज है वो जस्ट है, यानी जिस वजह से हम ये, अ, इस मूवमेंट में हैं, शेयर क्रॉपर्स की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, ये जस्ट है, यानी इसमें हम किसी का गलत नहीं कर रहे हैं, हम किसी का बुरा नहीं कर रहे हैं, हम तो शेयर क्रॉपर्स की मदद कर रहे हैं। तो जब तुम सच्चाई के रास्ते पे और कुछ गलत नहीं कर रहे हो तो तुम्हें किसी की सपोर्ट की क्या ज़रूरत, तुम ये पूरी लड़ाई खुद अकेले ही लड़ सकते हो अपने बलबूते पे। You should not seek a prop in Mister Andrews because he happens to be an Englishman. Prop यानी कि सपोर्ट। तो गांधी जी बोलते हैं लॉयर से कि तुमको मिस्टर एंड्रयूज से कोई सपोर्ट एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए और ना तुम्हें लेना चाहिए, क्योंकि वो एक इंग्लिश मैन है, हमें उनके खिलाफ, हमें, हम उन लोगों के खिलाफ है तो उनको एज ए सपोर्टर क्यों रख लेंगे, हम सही हैं, हम गलत नहीं है, तो हम किसी के हेल्प नहीं करेंगे, हेल्प नहीं लेंगे, हम खुद अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।
He had read our minds correctly, Rajendra Prasad comments, and we had no reply. Gandhi in this way taught us a lesson in self-reliance. तो राजेंद्र प्रसाद जो कि लॉयर थे और बाद में हिंदुस्तान के सबसे पहले प्रेसिडेंट भी बने थे, उन्होंने बोला कि he had read our minds, यानी ही कौन, गांधी जी ने हमारे दिमाग पढ़ लिए हैं, वो हमको बिल्कुल समझ चुके हैं। और उनके पास गांधी जी की इस बात का कोई रिप्लाई नहीं था क्योंकि वो समझ गए कि गांधी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। गांधी जी ने इस तरीके से सारे लॉयर्स को क्या लेसन सिखाया, सेल्फ रिलायंस का लेसन सिखाया, यानी sufficiency, self sufficiency, self support, यानी हम अपने आप में सफिशिएंट हैं, हम अपने आप में कंप्लीट है अगर हम सही काम कर रहे हैं, हमें किसी के सपोर्ट की या किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है, हम सेल्फ रिलायंस यानी अपने पैर पे खुद खड़े होंगे, किसी की मदद नहीं लेंगे। इस तरीके से उन्होंने सेल्फ रिलायंस का कॉन्सेप्ट सिखाया किसको, सारे लॉयर्स को। Self reliance, Indian independence and help to sharecroppers were all bound together. तो इसका, इससे क्या बताया उन्होंने कि जो अपने पैर पर हम जब खुद खड़े होंगे तो इंडिया क्या बनेगा, इंडिपेंडेंट बनेगा। तो इंडियन इंडिपेंडेंस भी सेल्फ रिलायंस से कनेक्टेड थी। एंड जो शेयर क्रॉपर्स थे उनकी भी जो प्रॉब्लम थी कि वो सब यूनाइटेड हो गए थे और उनके मन से, उनके दिलों से डर खत्म हो गया था ब्रिटिशर्स का। ये सब कॉन्सेप्ट्स एक दूसरे से कनेक्टेड थे। यानी समझो गांधी जी ने एक तीर से तीन निशाने माने, मा, मारे थे। उन्होंने शेयर क्रॉपर्स की प्रॉब्लम सॉल्व करी और उनको निडर बनाया, उन्होंने सेल्फ रिलायंस का कॉन्सेप्ट सिखाया लॉयर्स को और सभी को, और इन्हीं दोनों चीज़ों से रिलेटेड है इंडियन इंडिपेंडेंस। जब सब साथ में होंगे, आत्मनिर्भर बनेंगे, ब्रिटिशर्स पर डिपेंड नहीं बनेंगे, तभी तो इंडिया इंडिपेंडेंट बनेगा। तो ये सब चीज़ें गांधी जी ने सिखाई उस वक्त सारे लोगों को। So children, with this we come to an end of the explanation of our part 2. मैंने इस चैप्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ था। अगर आपने हमारा पार्ट 1 नहीं देखा है तो जल्दी से पार्ट 1 जाइए और फिर पार्ट 2 से रिलेट करके कंटिन्यू करके अपनी पढ़ाई कंप्लीट करिए। आप मेरे सारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और अगर आपको यूट्यूब पर हमारे वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो आपको एक ईजी सा प्रोसेस करना है, कुछ नहीं करना, बस गूगल पे जाके हमारी वेबसाइट का नाम डालना है जो कि है magnet brains डॉट कॉम। और जैसे ही आप हमारी वेबसाइट का नाम डालेंगे कुछ इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर सारे सारे क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th, 8th and so on. For example मुझे क्लास 11th के इंग्लिश के वीडियोस देखने हैं तो मैं क्लास 11th पर क्लिक करूंगी और जब मैं क्लिक करूंगी तो एक पेज आपके सामने आ जाएगा इस तरीके से, जिसमें 11th क्लास में पढ़ाने वाली सारी टीचर्स की लिस्ट आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल 11th का इंग्लिश मैं पढ़ाती हूँ तो आप जब इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो मेरे पढ़ाए हुए सारे वीडियो लेक्चर्स की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल क्लास 11th की हॉर्नबुल बुक का फर्स्ट चैप्टर मुझे देखना है, the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन। जब मैं इस पर क्लिक करूंगी तो मेरे सामने क्या आ जाएगा, आपके सामने क्या आ जाएगा, आप मेरी वीडियो स्टार्ट हो जाएगी और आप क्लियरली अपनी वीडियो को देख सकते हैं और अपनी पढ़ाई को कंप्लीट कर सकते हैं। सो चिल्ड्रन, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे आपको वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो आपको इजीली वेबसाइट पर जाके कैसे मिलेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं इस चैप्टर की समरी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स कवर करूंगी, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड एंड तब तक के लिए bye bye and take care.